इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकॉन पर घंटी मारिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम आता रहे। मेरे चैनल का नाम है ONLINEVASTUASTROLOGY। मैं Anil kumar Seth, astrology, vastu और न्यूमरोलॉजी एक्सपर्ट। नमस्कार मित्रों, मैं Anil kumar Seth, astrology, vastu and numerology expert. आज हम कुंभ राशि वालों का जो राहु केतु का परिवर्तन होने जा रहा है उसके ऊपर कैलकुलेशन लेके आए हैं। तो अभी तक हमने धनु राशि और Makar rashi का यूट्यूब के माध्यम से आपको वीडियो बनाकर आपको बता दिया। आज हम कुंभ राशि वालों का कैलकुलेशन लेके आए हैं। देखिए, कुंभ राशि पर शनि की साढ़ेसाती अभी जस्ट स्टार्ट हुई है और जनवरी 2020 में ही शनि की साढ़ेसाती लगी है और शनि इनका स्वयं की राशि में बारहवें भाव से ट्रांजिट कर रहा है और स्वयं की राशि में होने से कोई इतना इनके ऊपर साढ़ेसाती का इफ़ेक्ट नहीं है, उल्टा इनके जीवन में काफ़ी अच्छा परिवर्तन होने लगा है क्योंकि शनि इनकी स्वयं राशि का है। लेकिन राहु जो है अब इनका जो फिफ्थ हाउस में ट्रांजिट कर रहा था बुध की राशि में, वही राहु जो है इनका फोर्थ हाउस यानी कि जो प्रॉपर्टी, वाहन, मातर सुख का, मदर का हाउस माना जाता है, हैप्पीनेस ऑफ माइंड भी इसको कहते हैं इस हाउस को। और ये घर जो होता है चौथा केंद्र का स्थान होता है, ये बड़ा इम्पोर्टेंट घर होता है। इसमें राहु का परिवर्तन होने जा रहा है शुक्र की राशि में। हालांकि शुक्र उसकी मित्र की राशि मानी जाती है और राहु का जो गोचर चाल रहेगा वो 23/9/2020 को rahu vrishab rashi me प्रवेश कर जाएगा और नक्षत्र होगा मृगशिरा और केतु जो है आपके टेंथ हाउस में ट्रांजिट करेगा साथ ही, और केतु जो है वो ज्येष्ठा नक्षत्र के साथ आपका टेंथ हाउस में ट्रांजिट करेगा मंगल के घर में। देखिए, राहु केतु दोनों ही अपने मित्र को के घर में यानी कि अपनी उच्च राशि भी इसको बोलते हैं। कई एस्ट्रोलॉजर और कई हमारे जो वैदिक साइंस है वो इसको उच्च राशि भी मानते हैं, कई मित्र राशियाँ भी बोल देते हैं। तो कुल मिलाकर राहु और केतु जो है वो अपने अपने घरों में जाने वाले हैं और राहु जो है वो आपका शुक्र के घर में आपकी डिज़ायर्स को काफ़ी बढ़ाने वाला है और राहु एक अनएक्सपेक्टेड ग्रह माना जाता है।
यूनिवर्स में इसका कोई अस्तित्व ना होने की वजह से, लेकिन इसका प्रभाव इतना ज़बरदस्त है कि मानव जीवन में ये बहुत ही इसका जो कलयुग में खासकर इसका इतना बड़ा इम्पोर्टेंट रोल माना जाता है। और जित अगर राहु हमारे जीवन में कुदरत ने नहीं दिया होता है तो हमारी डिज़ायर्स भी ना होती और हम इस डिज़ायर्स को पूरा करने के लिए शायद इतनी मेहनत भी ना करते। और इस कलयुग में राहु का प्रभाव बहुत ज़बरदस्त माना जाता है और शेयर मार्केट का लिंक भी राहु के साथ माना जाता है। अगर आप शेयर मार्केट के बाहर का अगर स्टैचू देखें तो वो आपका बुल का स्टैचू आता है जो राहु का प्रतीक माना जाता है, क्योंकि स्पेकुलेशंस में भी राहु का बहुत बड़ा योगदान रहता है और पॉलिटिशियंस जो पॉलिटिक्स हैं, जो पॉलिटिशियंस हैं, उसमें भी राहु का बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस रहता है। तो महा राहु एक मायावी जिसको कहते हैं हम एस्ट्रोलॉजी से पॉइंट ऑफ व्यू से कि एक मायावी राक्षस ग्रह भी इसको माना जाता है। राहु के साथ कई नेगेटिविटियाँ भी आती हैं। राहु के साथ नेगेटिव नेगेटिव एनर्जी आने से हमारे जीवन में अकस्मात से दुर्घटनाएं भी होती हैं। तो राहु आपका देखिए फोर्थ हाउस में ट्रांजिट करेगा और राहु का जो अगला नक्षत्र होगा वो रोहिणी नक्षत्र होगा। तीस एक दो हज़ार बीस इक्कीस को रोहिणी नक्षत्र में चंद्रमा के नक्षत्र में प्रवेश करेगा। हालांकि राहु का जो रोहिणी का नक्षत्र होगा चंद्रमा का, तो मून जो आपका सिक्स हाउस का लॉर्ड है उसको ये इन्फ्लुएंस में लेके आएगा। सिक्स हाउस जो है आपके बीमारी का है, कर्जा और आपकी मानसिक दबाव का भी है। तो राहु यहाँ पर भी जो रोहिणी नक्षत्र में इन चीज़ों से आपको ज़रूर प्रभावित करेगा। और राहु का जो कृतिका नक्षत्र में 4 अक्टूबर 2021 को जब प्रवेश करेगा सूर्य के नक्षत्र में, तो राहु सेवन्थ हाउस को रिप्रेजेंट करेगा, प्रभावित करेगा, सूर्य की चीज़ों को प्रभावित करेगा। और गोचर में जैसे जैसे सूर्य अगर शत्रु राशि में ट्रांजिट करेगा तो उसका प्रभाव भी उसी तरह से पड़ेगा, क्योंकि राहु का नक्षत्र होगा सूर्य का और सेवन्थ हाउस से रिलेटेड चीज़ों में आपकी फ़ायदा भी मिल सकते हैं और थोड़ी डिस्टर्बेंस भी आपको आ सकती है। आ, आ, जो केतु का अगर बात करें तो दो छः दो हज़ार इक्कीस को ये अनुराधा नक्षत्र में प्रवेश करेगा और ग्यारह चार दो हज़ार बाईस तक इन दोनों ग्रहों का पूरा इन्फ्लुएंस रहेगा। और राहु जो है, केतु जो है ग्यारह चार दो हज़ार बाईस के बाद अपनी राशि 18 महीने बाद चेंज कर लेंगे। तो ये 18 महीने का इनके पास एक टाइम मिलता है, इनको 18 महीने का एक ऑफिस में डिपार्टमेंट दिया जाता है, फिर उसके बाद इनका दूसरी जगह ब्रांच ऑफिस में इनको शिफ्ट कर दिया जाता है। तो कहने का कुल तात्पर्य ये है कि अभी इनका जो चौथे घर में जैसे आना है, यानी कि चौथा घर जो होता है, मैंने बताया प्रॉपर्टी का, वाहन का है, राहु आपका कुंभ राशि वालों की चौथे घर में आने से अगर आप प्रॉपर्टी लेना चाहते हैं तो आपको बहुत ध्यान रखना पड़ेगा।
कोई भी डील करते समय प्रॉपर्टी की आपको आ, मतलब कि डॉक्यूमेंट्स के ऊपर बहुत अच्छे से वेरिफिकेशन करनी पड़ेगी, बिल्डर के ऊपर आपको पूरी वेरिफिकेशन करनी पड़ेगी। इन्वेस्टमेंट करते समय आपको पूरा अच्छे से सावधानी रखनी पड़ेगी। हालांकि अगर आपका लगन चार्ट में भी राहु चौथे भाव में इसी भाव में बैठा हुआ है तो राहु की अगर दशा चल रही है तो नो डाउट राहु आपको एकदम से राजा भी बना सकता है, क्योंकि प्रॉपर्टियां ये मल्टीपल भी दे सकता है। ऐसी बात नहीं है, क्योंकि चौथे भाव में ये उच्च का होगा, मित्र के घर में होगा और राहु कई बारी अनएक्सपेक्टेड हमें धन लाभ दे जाता है। डिपेंड करता है कि राहु की पोजीशन आपकी लगन चार्ट में कैसी है। अब बात कर रहे हैं इसकी दृष्टियों के ऊपर। राहु जो है अपनी पांचवी दृष्टि से आपका कन्या राशि को देखेगा, जो कि एट्थ हाउस की राशि है। आपको यहाँ पर राहु ये इंडिकेट कर रहा है चौथे भाव में मदर की हेल्थ और अपनी सेल्फ हेल्थ को आपको पूर्ण तरह से ध्यान देना है, क्योंकि एट्थ हाउस को ये देखेगा। और एट्थ हाउस में जब भी कोई ग्रह ट्रांजिट करेगा उसके संपर्क या कनेक्टिविटी में आएगा, अगर ये मंगल जैसे कोई दूसरे क्रूर ग्रहों के संपर्क में आएगा उस समय खासकर आपको ध्यान रखना है। राहु की सातवीं दृष्टि आपकी दशम स्थान पर जाएगी। दशम स्थान में केतु ऑलरेडी वहाँ पर बैठा होगा, तो कार्यक्षेत्र में अगर आप चेंज लेके आना चाहते हैं तो ज़्यादा रिस्क लेने की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पापी ग्रहों का जमावड़ा है, केतु टेंथ हाउस में है, तो बहुत ज़्यादा अगर आप जीवन में चेंज लाना चाहते हैं तो उस रिस्क फैक्टर को आपको रोकना होगा। आप अपनी महादशा अगर आपकी फेवरेबल चल रही है तभी आप इस कार्य क्षेत्र को करें, कुछ चेंज लेके आना चाहते हैं। अदरवाइज़ आप उसी कार्य क्षेत्र में मेहनत करके उसी काम को बढ़ाएं तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि केतु जो है टेंथ हाउस में कई बारी काम में डिस्टर्बेंस भी पैदा कर देता है। आ, केतु हालांकि मंगल की राशि में बैठा हुआ है, केतु मंगल की राशि को रिप्रेजेंट कर रहा है, मंगल को भी प्रभावित कर रहा है। अगर आपका मंगल लगन कुंडली में बढ़िया है तो केतु का रिजल्ट भी आपका अच्छा मिल सकता है। हो सकता है अनएक्सपेक्टेड आपकी प्रमोशन हो जाए या आपके बिजनेस में अनएक्सपेक्टेड गेन हो जाए। ये पापी ग्रहों का ये असर बहुत ही अनएक्सपेक्टेड होता है, इसको जज करना इतना आसान नहीं होता पापी ग्रहों का, क्योंकि shadow planet है, इसका अस्तित्व दिखता नहीं है। अब यही राहु की दृष्टि जब आपकी नौवीं दृष्टि शनि पर पड़ेगी, शनि आपका ट्वेल्थ हाउस में बैठा हुआ है, ये एक प्लस पॉइंट है। फ़ॉरेन की अगर आप मूव करना चाहते हैं तरफ तो 18 महीने का डिपार्टमेंट आपको मिला है यहाँ पर राहु का, क्योंकि जो पापी ग्रह होते हैं हमें विदेश में सेटलमेंट कराते हैं। ये ज्योतिष में ऋषि पराशर ने भी लिखा हुआ है। और शनि के साथ संपर्क होने से जो लोग फ़ॉरेन में जाना चाहते हैं या फ़ॉरेन में सेटलमेंट होना चाहते हैं या कोई फ़ॉरेन में जॉब करना चाहते हैं या कोई स्टडी के लिए जाना चाहता है, तो उनके लिए ये राहु बहुत बढ़िया सिद्ध होने वाला है। ट्वेल्थ हाउस के साथ इसकी कनेक्टिविटी बढ़ने जा रही है।
अब आपको यहाँ पर क्या ध्यान देना है, तीस एक दो हज़ार इक्कीस को जैसे राहु चंद्रमा के नक्षत्र में होगा तो चंद्रमा की चीज़ों का दान करना है और उसके बाद जब सूर्य का कृतिका के नक्षत्र में होगा तो भगवान सूर्य की आराधना करनी है ताकि माता पिता का जो स्वास्थ्य है वो आपका सही मेंटेन बना रहे। केतु की अगर हम बात कर लें तो केतु जो है टेंथ हाउस में आपकी पांचवीं दृष्टि से ये आपका मीन राशि को देखा, सेकंड हाउस को देखेगा। सेकंड हाउस को जब बृहस्पति के घर को देखता है तो Ketu unexpected gain bank balance दे देता है। और केतु एक ऐसा प्लेनेट है जो कि सडन लाभ देता है, इसकी महादशा भी शॉर्ट पीरियड की होती है, तो केतु का प्रभाव मंगल की तरह ही पड़ता है। सातवीं दृष्टि से ये आपके फोर्थ हाउस को देखेगा, राहु को देखेगा। चौथे भाव में प्रॉपर्टियां जो हैं आपकी, अगर आप कोई साइन करते हैं तो आपको आ, उसकी टर्म्स एंड कंडीशंस को पूरा अच्छे से ध्यान करके उसके ऊपर साइन कीजिए, क्योंकि प्रॉपर्टी की ट्रांजैक्शंस करते समय आपको पूरा ध्यान रखना है। हालांकि राहु चौथे भाव में बहुत बड़ी भूमि का लाभ भी दे देता है और कई बार बंदा फार्म हाउस तक भी खरीद लेता है, क्योंकि राहु पहाड़ों में, हिल स्टेशनों में लोग जो फार्म हाउस खरीदते हैं वो राहु की वजह से खरीदते हैं। राहु ग्रीनरी का, पहाड़ों का ये स्वामी ग्रह भी माना जाता है। तो केतु की जो नौवीं दृष्टि है वो आपकी कर्क राशि पर आपकी जाएगी, जिसमें आपका कर्क राशि पे आपको मदर की हेल्थ पे ध्यान देना है और मदर की हेल्थ के ऊपर ध्यान देने के साथ साथ आपको चौथे भाव से रिलेटेड की चीज़ों का दान भी करना है। तो राहु केतु का जो परिवर्तन है कुंभ राशि वालों का, ये आज हमने प्लस भी बताया, आपका माइनस भी, इन दोनों का कंक्लूड करके आपको दिया। तो आशा करते हैं आप वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करेंगे और कमेंट बॉक्स पे भी आप इसका रिव्यू देंगे, जिसके साथ हम आगे दूसरी वीडियो के लिए अपनी प्रिपरेशन करेंगे और आपको अगली राशि के लिए इंतज़ार करना पड़ेगा। धन्यवाद।